आप देख रहे हैं कर्तब्य एवम निष्ठा का बयान, साहित्य और संस्कृती का बयान, सम्ता की आवाज बयान टीवी उन प्रवच्नों के कारव, उनके उन दोहों के कारव, उस समय के राज्य राज्मान अपनी परजह को और अपने सासं को चलाने के लिए उनके दोहों का इस्तेमाल किया। जैसे उन्होंने कहा स्राइधास्रम कर खाए जोलो पार बसाए नेट कमाई जो कले कभू नब भिफल को जा सतियों आउनोंने उस समय भी पैसे को इमांदारी लिस्टा से कमाने की सला दो स्रम कर के वो कहते हैं कि ज़तका आपका सरीन सोस्त है ज़तका मनख में और नहोंमन से आप सोस्त हैं तो स्रम करके अपने अपने से पर पोन करके वह भी इमांदार्वार्य 55 सा पैसा कमा तर्कियों इस लिए सब्क personaje नहीं कि ज़्त कि libertci सबसे उपर नाम अगर वक्तिकाल में आता है तो सबसे उपर नाम अगर वक्तिकाल में आता है और संत्र अबिदास जी से ही प्रणा दे करों के अगर देखें तो तक वारत के पहले इसे वěते जिनोंने जिन्होंने मैराओं के लिए अपने प्रियास श्पन से स्कूल कोलने का काम किया। रखे स्कूल काम किया, बलकि अपनी असिचित पत्मी माता्र सταॉट्री वाहिटोले को 쿤ुषित करने की उन्हें देश की ह्नी महिरा सिचका बनाने का काम किया। तो दो जो लोगरष आप्रिक भालत में बहत्मा जाकी बाकुले कहते हैं। इंद्ध्या बिना मती गई मती बिना गती गई गती गई तीग गया। बित गया मेना सुझ रड़ातास हुआ। इतना सब खाय के वज़े से हुआ। और उसके बाद मुलाम हो गया। किसी अभ्यानता के लिए तो यह बात वात्मा जो कि घूले भी किसे प्रेश तोकर के कहते हैं इसके प्रेश्चा को बढ़ावा देने का अधाम करते हैं संतिसुर्वर्वदाजी के उस दोये को तुर्व जयानमे रखते हों कि इस विद्या को पढ़े भार्त करें सदा ज्यान पर दभी दास के लिविद्या नर्व को जाने जाने लिए कि जो बात कुछ सिच्छां को लेकर किस रभिदा जी ने कही ती वहीं उसी बात पो नोने उसी पास्टे प्रेदरत की आधिने के भारत में महात्माजीतिबा पुले माता सवित्रीवाइ कुले बंगॉल में देखें पुरचन ठापुर हर्चन ठापूर तमाम ऐसे लोगों और उसी करब में अगर हम देखते हैं तो साथ्यों दक्षिर भारत में धंदे पेरिया, स्री नाराम्यादू, महात्मा एंकालिन, पंडित वाईदीदार, अधिरास, या फिर अगर हम देखे तो सत्पती साहुची महाराज, और उनी से प्रेवितों करके अगर हम देखते तो मैसूर महाराज नागवडी क्रस्नाज बढ़ियार, जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, नागवडी क्रस्नाज बढ़ियार हैंनी की क्रस्नाज बढ़ियार फोर्ट एक ऐसा साशक हुआ है, मैसूर का महाराज जो कहे जाते हैं, जिनों ने अपनी रियास्त में सब्धती साहुची महाराज से प्रेवितों करके, इन मह प्रेवितों किया, उसकी रिपोर्ट आई, तो भारत के पहला वाइपोर्ट कमीशन अगरम कह सकते हैं, जिस्टिस मिलर कमीशन का, और उसकी रिपोर्ट के आजार को 1921 में, नागवडी क्रस्टाज बढ़ियार फोर्ट ने अपनी रियास्त मैसूर में, पच्छतर नागवडी कि तो रिजर्वेशन के चैट्र के चैट्र में, अगर इस चैट्र में बढ़ाबा देने का काम किया है, तो यह भी प्रणा कहीं कहीं से संथ रगदास अगर हम देके तो यह उचारों की भात आती है, कि आज बढ़त्मान उनकी क्या वोंका है, तो मैं तो सवर् कि मेरी संद्रविदास जी को में खीच के नहीं राना पड़ता है विसके आज में विचार प्रसांगेक हैं वैसे ही प्रसांगेक हैं जैसे साथ्यों 14 सदी में रहे होंगे तो मैं बताना चाहता हूँ कि संद्रविदास जी ने समाज के हल पहलों पे अच्चोट करने का काम किया है जातवाद का हो जात की आधात पर गैर वराविर का हो या जन्म की आधात पर पेदाशिक की बातों की जन्म की आधात पर मुचनीज की भावना की बातों उसको भी और सबसे बड़ी बात जो नों में कही थी कि रविदाजी जन्म की आधात मुचनीज की बात का खंडन करते हो कि उन्होंने इस बात को कहा कि जाज के जन्व के अधार पर कोई आदमी नीचा उचा नहीं हो सकता है और उसको उन्होंने वाकाइदा स्काइंटिफिक रूप कि देने का काम किया वह कि जलकी नीचा पावन का धंबा या वास नाड़ी को पिंजर पंकी बसे इचार यह उन्होंने मनुस्कि तरी में 70%-90% जलो होता है हवा से अक्सिजन देने का काम करता है और वाकी जो यानि कि इस तरी के रख्त और पुरुस के उससे मिलके वो बनता है उसके बाद हारमा कहने का पुल मतलब है क्या जो मनुष्ट की परकल्पना जो हुई है साइंटिक ग्रूप में तो उसमें कहीं भी जन्म के आदार पर क्य थे मैं थो में भी चोटे और उसे उचोटी-चोटी भातव को बड़ करने का काम किया कि समाथ को एक 주क्रिने का संदेश कि्या आज साथियों अगर इस देश में सही वाहने में अगर हम देखें जो बर्तों पर्पेक्श में अगर देखें जो बोजन समय पार्टी की भूटका है तो उसके जनलाता उसलस्ता पगमानुवासरी कांसे रामसाव में अगर प्रणा लेने का काम किया तो है समस्ताउं संतर उन बातों से समझ के किया कि उन्होंने कहा था कि इसे मानुवर कांसिराम साभ में पूरे देश के लोगों को इस तरह का आपन करने का काम किया कि आप लोग एक जुट हो जाई है अगर आप लोग एक जुट होंगे जो भारत में 644 जातिया यानि कि 75 परसेंट आज नहारे लोग क्यों इस पास से पर परिशान है क्यों परिशान पर इस पास से हैं कि वावा साब डर्क्टर भीमराउं वेटकर ने हमें भारत के समिलाइन के वोड का सिधान देने का कम किया हमें एक वेक्ति एक प्रेटि एक मूल का सिधान देने का कम किया लेकिन आजाती पिति एक मूल के सिधान का Εटा आज भी एक भेटिक एक गुलका सिद्दान का कंदन आज भी उच्दीश़ींची भावना वेद्वान है इसलिए मंवानुर कांसिराम साफ ने सही माने में में रहा हम देखे तो उन्होंने जो जिनको भारत के आउन करता कहा गया है जिनने करिस्माई कांसिराम कहा गया है उन्होंने देश की उसी धर्ती को भारत की राजमीन का केद्वित बनाने का फैसला किया जिस धर्ती को आर्यावरत कहा जाता था जिस धर्ती से आर्योंने रह करके पुरे देश में सासन करने का काम किया लेकिन उसी धर्थी पर संदेश देखर के ऐसे क्योंकि उन्हों ने प्रेज़ों के मार्जम से जैसा कि मैंने तो संदुर रविदाश की संपूर इतियास में जो संदुर रविदाश जी है भारत के संपूर इतियास में प्रतम देती माना है जोने आदर समाज का धंचा पेश किया अर्टाते बताये कि समाज कैसा होना चाहिए जो समाज कैसा होने चाहिए इसकी विचार भारत के लोगों को सही माने ने संदुर रविदाश जी ने ततागत बुद्ध की उसी विचार भारत को आगे बढ़ाने का का मात्मा जोतिवापुले साउची महराच बावासाब द्रविद्ध को तमाम धक्षिव भारत के तमाम संतों गुरू मांको सुने जिनके हमें आपर एच्छे तो देख रहे हैं उन लोगों ने इस विचारधारा भार भार बढ़ाने का काम किया लेकिन फॉलिटिकल रूप से कर हम देखें सत्यों द आपक्टर वीमराममेट तक के मुव्मेंट को आगर आप सही महने में देखें तो इस जेस्टे इस भौज़न समाज के मुव्मेंट को बहुजर समाज के आंदोलन को सिर्फ पॉसरब एक पार्टी और एक पार्टी की लीडर अगामिया भैंकुबाई महावती जी और 30 मेंवर आप पार्लियमेंट चुनकर के जाते हैं जो स्थी के होते हैं और लगवग इतने ही रेड़ सो से दोस्तों के भी ओबी सी के भी चुनकर के जाते हैं कि जब 1980 में मंदल कमिशन की रिपोर्ट आही थी तो मंदल कमिशन की रिपोर्ट आने के बाद में असी की रिपोर्ट थाया निक समय极 लगव करने के लिए एक सब्ध भी बोलने का काम ने जो उस्तों महनुसरी вр Frame आरसाब ने अपनी सरकारी नौकरी को लगवा छोड़ चुके थे और बाम सेथ की स्काफना कर चुके थे 6.178 को तो मानौर कांसेराम साम ने 6.178 को जो बाम सेथ की स्काफना की थी उस बाम सेथ के माध्यम सेथ से सबसे पहली बार सबसे पहली बार मंदल कमिशन की रिपोर्ट को लागू करने के लिए अपने लोगों के बीच में संदेश देने खाता हूँ हमारे साथी प्रफिशस लाफ रहते हैं और हमसे ज़्यादा बेतर से जानते होंगे अनिता जी भी है वो आपको लिए बेतर से बताई ही लेकिन मैं पाट्री क्या रास्रा संसाथ होने के बज़े सही मैं जरूर बताना चाहता हूँ क्यूंकि साथ के साथ मुझे थोड़ा बहुत दो तीन चार से बार मिलने का फॉखा मिला है और लोग सोचिंगे दो तीन चार बार मैं तो पचासों बार मिला लेकिन मैंने मैं इतना नहीं जानता है या मैं नहीं वधी बात करता हूँ तो मैं आपको एक बार बताना चाहता हूँ कि माणवर कहां से राम साब näगी बावा साब को कभी लाहिए हुना की सब्सक्राइब ने बावा साब के उस मुवमिनट को बोलंदियों पर पहुचाने का घाल करेव जो अपने आप तो बावा साब के साथ काम किया है मानवर कांशे राम सहाब ने अगर को सब्सक्राइब को कहा जाए उसमें तो यक्स्योक्ती नहीं पहले ही उन्होंने वाबा साब को देखा नहीं वाबा साब को सुना नहीं लेकिन मैंने मांगो कांसेराम साथ जो थोड़ा बहुत बीकाम के तो उसके आधाथ पर बता जी कि इस देश में मंदल कमिशन की रिपोर्ट के राख मिलिए पिछले समाथ के लोगों को जगाने के ल पूरे देश में इस संदेश को वांग से बड़ी एसपोर के मार्द्यम से उन्होंने देने का काम किया और यह कहा कि मंदल आयोग लागो करो बनापुर्सी खाली करो पूरे देश में अंदुलन किया जब चौदा अपर इनिस्तों चौराशी को बोजिन समाज पार्टी की स और यह किली के उसमयदान में लागों की संद्या की सामने संबोधित रहर की का कि वोए लu नहीं चलीगा को सब्सक्राइब लागू करो वरना कुषी खाली करो जो बहुजन की बात करेगा वो दिलिए पर राज करेगा और जो सबसे बड़ी बात कहीं कि बोर्ट से लेंगे सबस्क्राइब लेंगे एस पीडिया तो यह जो नारे पर उस समय वहले ही आरत की विजाओं में भूम रहते हैं और केबल केबल भूजन समाज के दिलों में बास करते थे लेकिन इस सदी के महानायक मानुवरकांसे राम साव ने जब दीन उनिस्व परचानवे को भूजन समय पर्टी की नेत्री परमाजन अभाएंगी को देश के सब्सक्राइब उत्तर प्रदेश की मुकमंत्री की सफ़द दिलाने का थाम किया तो उस नारे को सही मानिन हकीकत में तब्दिल करने का थाम किया कि अब भूजन की बारी है 20 सदी हमारी है 20 सदी सदी से पहले देश के पार्या ब्रत कहा जाता था उसमें एक दलिद की बेटी को एक दलिदे चमान की बेटी को उन्हें अपने हापको चमान की बेटी कहने में खुद को घर मैस्ट अधनिया भाएंगी को उस बेटी को देश के सबसे बड़े सुब्सक्राइश का मुकमंत्री एक बार नहीं दो हैं संथर आउदाशी के आप जो आपको याद होगा कि घुडऻय की जिन्हा मैके बनाने के नांट जितने हमारे इंहां कुरुष हुए तो मैं दागे के साथ एक है सकता हूं कि जितने मेरा जितने पार्टिया हैं इन्हों ने उस्मंडल कमिशन के लिए ना तो संधर्स किया और ना ही लागो करने के लिए वीपिस्टी की गौवर्नमेंट को दवाव बनाने का काम किया जब कि यह लोग समठन दे रहे थे अगर द पहरत अतन दिया जाए और फिर दूसरे नंबर दूसरी सर्थ है कि जो पिछलों की समस्या है कि मंडल कमिशन की रिपोर्ट है उस रिपोर्ट को लागो करके उनको रिजर्वेशन देने का थाम के जैसे च्छार सरकारी में अपने अपने बयान पीवी चैनल को लाइक शेयर के साथ सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का बटन दबाना नहीं भूलें जाते जाते अपनी कीमती राय कमेंस बॉक्स में जरूर लिखने